नमस्कार दोस्तों मैंना प्यूश आप देखते कुछ नार भारत इंदौली में घटना हो जाती है 24 साल की एक लड़की को पुलिस के द्वारा पीट पीट कर मार दी जाता ऐसा परिवार क्लेम कर रहा है कि बहुत बड़ी तादाद में पुलिस आई जिसमें कुछ महिला पुलिस थी कुछ और बहुत बड़ी तादाद में पुरुस थे कहा जा रहा है कि 40 के आसपास लोग थे पुलिस आई कहना है कि जो लड़की के पिता हैं उनके ओपर गैंग्स्टर रैक लगा है सिर्फ दो बहने हैं तो 40 की दादाद में पुलिस क्या करने आई थी और जब पुलिस को पता तरा कि पिता जी नहीं है अच्छ सर्च करती नहीं है तो पुलिस को चुप-चाप चले जाना जाई था तो दोनों बहनों को पीटने का क्या दाद पर रहे था पहली चीज एक बहन को अलग कमरे में ले जाके इतना पीटा गया 20-30 पुलिस वाले गये इतना पीटा गया कि उस लड़की की मृत्ती हो गई और फिर जाते वक्प उसको पंखे से टांके चले गए ऐसा परिवार का कहना है उसकी बहन का कहना जो वहाँ पर थी उसको दूसरे कमरे में जाने नहीं दिया है तो उसको कहीं और पीटा जा रहा है अगर आप रिपोर्ट देखेंगे जाके न्यू शैनल ने जो कवर किया वीडियो देखेंगे आपको पता चलेगा ना वो वेक्ति जिसके उपर गैंक्सर रेक्ट और तमाम धाराएं लगी है वो वेक्ति ना उस क्रिमिनल जैसा दिख रहा है ना उसके घर गैंक्सर वालो है ना उसके पास ब्यवस्था वैसी है ना वो accept कर रहा है कि मेरे उपर इतनी धाराएं लगी है और यहां तक कि पुलिस ने इतनी जबर्दस्ती और blackmailing करके body receive की परिवार का कहना है कि यासे वो वाले case में वाधा कि लड़की की body burn कर दी गई थी हाथरसाले मामले में लड़की का खहना है कि हमने फोटो भी ले ली है जो चोट के निसान दी है उसकी फोटो भी हमारे पास लड़की के आंक से खून तक निकल आए और जब पोस्ट मॉटम हो रहा है तो डॉक्टर का कहना है कि हम दो दिन बाद समझ सकते हैं एक सोचने वाली बात है कि जब पुलिस आती है तो दो लड़कियां स्वस्थ हैं अपने घर में और पुलिस जाती है तो एक लड़की लटकी हुई है क्या पुलिस के सामने 20 लों के सामने उसने फासील लगाई यह कहना चाह रहे हैं या पुलिस के सामने उसने जबरदस्ती कुछ खा लिया सेंस है इस बात के कोई लेकिन इलनों को लग रहा है एक S.H.O को सस्पेंट किया गया है क्या यह लगता है जस्टिस है क्या अब मेरी मांग यह है कि उत्तर पुलिस में जिस पुलिस में योगी सरकार को दुबारा फिर से चुना गया कि पुलिस प्रसासें ध्यान रखेगा कि बीटियों की सुरक्षा होगी उसी उत्तर पदेश में 40 की तादाद में तुनिया का कौन सा वो बड़ा सा गैंक स्तर है भाई कि उसके घर पे ना होने के बावजूद उसके ना असला है ना बारूद है ना हथियार है ना उसके पूरी गैंग चल लए उसके साथ 40 की तादाद में आप करने का कहे थे पिता का क्लेम है कि वो लोग मुझसे घूस मांगते थे वसूली करते थे मेरी दुकान अच्छी चलने की वज़े से कोई बात दबी हुई नहीं है कि जब दुकाने अच्छी चलती है तो पुलिस वाले पसूली करने पेखच जाते हैं कोई बात दबी नहीं है कि किसी एक पुलिस पimme जाम नहीं लगा रहा और पिता नहीं दे रहे थे तो उनके उपर और उनके बच्चों के उपर पुरा चार्जिस लगा लगा के लगा लाके कोट के चक्कर कटवा कटवा के प्रताडित किया जा रहा था ऐसा पिता का कहना है अब मैं इस सरकार से यह कहना चाहता हूं कि क्या इसी उत्तरपदेश को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए चुना गया था मैंने खुद इस सरकार को वोट दिया है शायद उन लोगों ने भी दिया होगा अब अपोजिशन ये गेम खेला है कि वो यादव थे इसलिए उनको पताडित किया जा रहा है अपोजिशन को जो कहना है कही लॉजिकल बात कहनी कहे जो मांग करनी करे मैं एक नागरिक होने के नाते एक वोटर होने के नाते ये एकस्पेक कर रहा हूँ कि जंदौली में जो हो रहा है 40 के 40 पुलिस वाले महिला हो पुरुश हो सब को नौकरी से निकाला जाए जो धाराएं लगनी है उनको सलाखों के पीछे भेजा जाए इदम strict CBI लेवल की जाच होनी चाहिए अगर ये नहीं हुआ अगर ये नहीं हुआ ये मुद्दा दबा दिया गया किनी कारणों से क्योंकि जो रिपोर्ट दो दिन में आने थी पैरेंस को मिलने थी वो एक दिन के अंदर अंदर पुलिस को मिल जाती है जान से मार के नहीं आएंगे अगर ये दावा सच है उनका परिवार का तो लड़की की मृत्वी हो गई है ये तो कहीं नहीं चुपा है लड़की के परिवार कहना कि पुलिस वालों ने इतना मारा सबके जितने अपराधी पुलिस वाले हैं उन सबके नाम चिन्नितों कि ये हैं वो घर में नहीं था वो वेक्ति शूट आउट में नहीं मा रहा है आपने किसी को आप गए हैं आपने इंटेंशनली खुननस में बच्चों को पीटा है ये हिंदू, मुसलिम, जाथ, पाथ, भाजपास, सपा का केसी नहीं है पुलिस ने बरबरता दिखाई है चालिस की आवादी लेके आप गए क्यों थे जब आपको पता था कि वहाँ पे नहीं है वो वेक्ति मुझे ये समझ में नहीं आ रहा अब देखते हैं, ये मामला कहां तक जाता है मीडिया वाले मेंस्ट्रीम मीडिया जो है, इसको न उचालना बंद करें, इसको दबाओ बना है, प्रेशर बना है इन सब पे जाँच हो, चालिस के चालिस एक सेच्चों सस्पेंड हुआ है और क्लेम किया जा रहे कि चालिस आये थे चालिस उन्हें पता चला कि व्यक्ति में क्रिमिनल घर पे नहीं है उनको उल्टे पाउं लोड जाना था लेकिन वो अंदर गए फोर्सफुली मारा पीटा बच्चों को ये यूपी की पुलिस है मैं चाहता हूं जुड़े को और आगे बढ़ाईए दवाओ बनाईए जाच होनी चाहिए मुद्द दबना नहीं चाहिए वरना फिर पुलिस अपने शक्तियों का वो तो पुलिस को क्या सोची होगी कि हमारे पास फुरेंसिक है इस दिन रात के लिए योगी सरकार को आपस नहीं लाया गया था क्रेपिया इन पर कारेवाई हूँ आने था आने वाले चुनाओं में विपक्स इसी बात को मुद्दा बनाएंगे और जंता के पास एक्सक्यूज भी नहीं होगा कि किसको वोट दें किसको ना दें उनके बास सुच करने के अलावा कोई चारा ही नहीं होगा फिर मिलते हैं अगली डुन जाहे हैं